नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल we are stocks में दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। तो दोस्तों फाइनली आज दोबारा से मैं बात करने वाला हूं दो लेटेस्ट पेनी स्टॉक के बारे में, और ये दोनों स्टॉक का जो प्राइस रेंज है वो तीस रुपये से चालीस रुपये के बीच में ट्रेड कर रहा है और दोनों कंपनीज के प्रॉफिट अच्छे खासे हैं। और एक कंपनी ने अभी अभी हाल फिलहाल के दिनों में अपने नंबर्स दिए हैं, जहां कंपनी के सेल्स नेट प्रॉफिट में एक डिसेंट, अ, इम्प्रूवमेंट हमें देखने को मिलती है। तो मेरे को अंत तक देखना अगर आप सच में स्टॉक्स के नाम जानना चाहते हो। तो दोस्तों मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं बात करने वाला हूं इस पेनी स्टॉक के बारे में जो भी पचपन रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। स्टॉक का नाम इंडियन सुक्रोस है और एक ये शुगर पेनी स्टॉक है, मात्र पचपन रुपये का स्टॉक है। And you can see clearly कि स्टॉक की जो सेल्स है 91 करोड़ है, एक अच्छी खासी सेल्स हमें देखने को मिलती है। जो सेल्स है 18% का जंप हमें देखने को मिलता है। वही ईपीएस में भी लगातार एक अच्छी खासी जंप हमें देखने को मिलती है। अब बात करते हैं कि जो स्टॉक है कि अच्छा क्यों लगता है, उसके दो रीजंस है। एक तो पहला एक शुगर इंडस्ट्री का स्टॉक है और जैसे आपको पता है काफ़ी डिमांड में है आजकल शुगर इंडस्ट्री। अगर बड़े स्टॉक्स में तेजी आएगी तो छोटे पेनी स्टॉक पर डेफिनेटली ऊपर जाने वाले। एक रीजन ये आप समझ के चलो, लेकिन, लेकिन ये रीजन नहीं है, रीजन इसके नंबर्स है और दूसरा इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न जो काफ़ी ज़बरदस्त है। तो आपको अभी दिखलाऊंगा, उससे पहले बात करते हैं इसके करंट फाइनेंशियल। तो मार्केट कैप 85 करोड़ का है, प्लेज होल्डिंग 10% की है। आपको डिविडेंड यील्ड एक रुपये का नहीं देखने को मिलेगा, मतलब डिविडेंड आपको नहीं दे रहा है। स्टॉक बुक वैल्यू से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। तो ये हमारा टारगेट रहेगा लॉन्ग टर्म में अगर आप स्टॉक को होल्ड करना चाहते हो, क्योंकि कंपनी प्रॉफिटेबल बिजनेस में है तो इसलिए स्टॉक की जो बुक वैल्यू काफ़ी हाई हमें देखने को मिलती है। साथ में आप यहाँ देख सकते हो लास्ट पाँच सालों के जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो तीस परसेंट सी ए जी आर है और कंपनी लगातार आपको प्रॉफिट दे रही है, लेकिन डिविडेंड का एक रुपये नहीं दे रही है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है फॉर मी। जिस स्टॉक में आपको ये पॉइंट दिख जाए समझ जाओ वो स्टॉक लॉन्ग टर्म में अच्छा कर सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये स्टॉक मुझे क्यों अच्छा लगता है वो ये है, लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है बाय 1.19%। तो जैसे मैंने आपको बताया जिस स्टॉक में प्रमोटर्स किसी शेयर को बाय कर रहे हैं तो समझ जाओ वो स्टॉक फ्यूचर में और आने वाले वक्त में अच्छा कर सकता है, क्योंकि प्रमोटर्स हमें हिंट दे रहे हैं। तो प्रमोटर्स की तरफ से, कंपनी के नंबर्स की तरफ से हमें हिंट मिल चुका है कि स्टॉक अच्छा है। बाकी एक लास्ट काम होता है हमारा टेक्निकल एनालिसिस का, वो भी देख लेंगे कि स्टॉक में कहाँ पर कहाँ पर एंट्री की जा सकती है। बाकी पीयर कंपैरिजन में आप देख सकते हो सबसे नी-, नीचे आपको देखने को मिलेगा, राइट। बाकी क्वार्टर रिजल्ट्स की बात करते हैं, सेल्स तो आप कंपनी के सेल्स देख सकते हो, दिसंबर में 91 करोड़ की सेल्स हुई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपका 9.86 करोड़ का हुआ है। वहीं नेट प्रॉफिट की बात करें 2.68 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने दिया है, जो लास्ट क्वार्टर में 12 करोड़ का प्रॉफिट था। और अगर इसकी कंपैरिजन दिसंबर 2020 से करते तो उस समय ये प्रॉफिट मात्र 1.35 करोड़ का था, जो इंक्रीज हुआ है। ठीक है, बाकी बात करते हैं ईयरली परफॉर्मेंस, तो आप देख सकते हो कंपनी की जो टीटीएम में सेल्स है 439 करोड़ की है, जो लास्ट ईयर 431 करोड़ की थी, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट ऑलमोस्ट सेम है। लेकिन बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा अभी तक कंपनी का सैंतीस करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है। तो देखो एंड गोल क्या होना चाहिए कि कंपनी प्रॉफिटेबल है या नहीं है। और लास्ट ईयर ये 22 करोड़ का प्रॉफिट था। Look at the value of EPS, दो से तेईस हो चुका है, हाईएस्ट ईपीएस है तेईस। तेईस का समझ पा रहे हो आप क्या जबरदस्त ईपीएस है। ठीक है, बाकी बैलेंस शीट की बात करते हैं, देखो रिजर्व इंक्रीज हो रहे हैं, साथ में देखो डेट जो है कंपनी का 204 से 178 करोड़ हो चुका है, तो मतलब कंपनी का डेट रिड्यूस हुआ है, दैट्स अ बिग थिंग। बाकी बात करते हैं कैश फ्लो की, तो देखो अभी नेगेटिव कैश फ्लो है। बाकी बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न जो जबरदस्त है, जो मैं आपको शुरू बता चुका हूँ, प्रमोटर्स की होल्डिंग इंक्रीज हुई है लास्ट क्वार्टर में, और साथ में डीआईआई से थोड़ा मोल माल इंक्रीज किया है, और पब्लिक की होल्डिंग 38% हो चुकी है, जो डिक्लाइन हो रही है धीरे धीरे करके। ठीक है, बाकी आपके सामने सब कुछ सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ। आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो कि आपको स्टॉक कैसा लगा। आप भी एक बार अपनी स्टडी कर लेना स्टॉक के बारे में। बाकी बीएसई में स्टॉक में कैसा कामकाज होता है वो देख लेते हैं कि स्टॉक जो है सिर्फ बीएसई में ट्रेड करता है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर ग्यारह हज़ार शेयर ट्रेड किए गए थे और 82% की डिलीवरी उठाई गई है। अब बात करते हैं इसके चार्ट पैटर्न के बारे में, तो मैं आपको दिखा देता हूँ स्टॉक का चार्ट पैटर्न कैसा हमें लगता है। तो मंथली चार्ट पैटर्न से हम बात कर लेते हैं। तो आप क्लियरली यहाँ देख सकते हो दोस्तों, स्टॉक ने एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट किया है। 2018 का स्टॉक ने हाई तोड़ा है, ठीक है, यहाँ पर एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट हुआ है। तो मैं यही बोलूंगा इस मंथली कैंडल का दोस्तों दिख रहा है, ये आपका स्टॉप लॉस देना चाहिए। तो ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा क्लोजिंग बेसिस में, ठीक है। यहाँ कहीं भी आप स्टॉक को एक्यूमुलेट कर सकते हो। अगर स्टॉक आपको मिलता है इस रेंज के आसपास पचास रुपये का स्टॉक आपको मिलता है तो पचास रुपये एक अच्छा बैट बन सकता है स्टॉक में, ठीक है। पचास रुपये स्टॉक अच्छा बैट बन सकता है। चाहो तो आप स्टॉक में स्टॉप लॉस लगा सकती हो थर्टी एट रुपी का, अड़तीस रुपये का स्टॉप लॉस लगा के आप पचास में एंट्री कर सकती हो। स्टॉक के जो फर्स्ट रजिस्टेंस रहेंगे, फर्स्ट टारगेट रहेंगे सत्तर इकहत्तर रुपये के आसपास रहेंगे, वो रजिस्टेंस एरिया है जो उसको दो बार ये टेस्ट कर चुका है। इस बार अगर ये ऊपर जाएगा तो ये इसको ऊपर क्लोजिंग कर सकता है। समझ आ गया क्या करना है स्टॉक में। अब बढ़ते हैं हमारे दूसरे स्टॉक की तरफ। तो दोस्तों मेरा जो दूसरा स्टॉक है पेनी स्टॉक, चौदह रुपये का स्टॉक है, उसका नाम डिश टीवी इंडिया है और ये एक एनएससी का पेनी स्टॉक है। चौदह रुपये पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। और ये स्टॉक अच्छा क्यों लगता है, देखो दोस्तों कंपनी के नंबर्स ऐसी है मतलब अच्छे नहीं है, ठीक है। पुराना नाम है डिश टीवी का, ये भी एक रीज़न है। दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है दोस्तों इसका चार्ट पैटर्न, ठीक है। If you do not follow the chart pattern तो मुझे लगता नहीं है कि आप इसमें बिलीव करोगे। मैं तो फॉलो करता हूँ तो मुझे लगता है कि हाँ चार्ट पैटर्न में कुछ बात है। बहुत लोग बोलेंगे कि ये बुलशिट है, लेकिन चलो ठीक है, हम बुलशिट में भी कुछ कुछ ना कुछ ढूंढ सकते हैं। तो देखो स्टॉक का जो चार्ट पैटर्न है करंटली एक रेंज बनाता है, ये एक वेव्स बनाता है, ठीक है। इस वेव्स में आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी नजर आ रही होगी, सपोर्ट लेता है हमेशा। तो ये स्टॉक अभी सपोर्ट एरिया के आसपास ट्रेड कर रहा है। मैं आपको चार्ट पैटर्न दिखाता हूँ, नंबर नहीं दिखाऊंगा। तो ये जो एरिया है बारह तेरह रुपये के आसपास, अगर स्टॉक तेरह रुपये आता है, मुझे लगता तो है कि स्टॉक आ सकता है, आ सकता है, क्योंकि इसने देखो ये कैंडल ने वॉल्यूम बहुत बड़ा बढ़ा था, ये तोड़ा है, तो ये इसका रेजिस्टेंस है, इसको रिटेस्ट करके नीचे आएगा। और तेरह में के आसपास अगर आपको मिलता है स्टॉक दिश टीवी, तो आप स्टॉक को बाय करके चल सकती हो। तेरह रुपये के के आसपास बाय करके चल सकती हो। पंद्रह का पहला टारगेट रहेगा, फिर उसके बाद सत्रह का रहेगा, उसके बाद बीस और पच्चीस के रहेंगे। और जैसे आपको याद है फर्स्ट टाइम आपको बहुत पहले बताया था, तो उस समय हमें अच्छा खासा इसमें प्रॉफिट हो गया था। दोबारा उसमें स्टॉक में अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है, लेकिन आपको नौ रुपये का स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक है। तो ये हमारा स्टॉप लॉस रहेगा नौ रुपये का। अगर आप इसके बेसिस में बाय कर रहे हो बारह के आसपास नौ का स्टॉप लॉस, तो जो टारगेट रहेंगे पंद्रह और अठारह का रहेंगे, ठीक है। वन इस टू का टारगेट रहेगा। बाकी जो स्टॉक है लॉन्ग टर्म टारगेट है वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। ये स्टॉक आपको काफ़ी बड़े टारगेट दिखा सकता है। फर्स्ट टाइम इसने रजिस्ट्रेशन देखो टेस्ट कर लिया है, आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो इसने अपना फर्स्ट रजिस्ट्रेशन यहाँ टेस्ट कर लिया है। अब इसको अपना देख सकते हो ये रजिस्ट्रेशन से टेस्ट कर लिया। इसका जो नेक्स्ट रजिस्टेंस है जो मुझे नजर आता है वो है आपका इकतीस रुपये का। तो ट्वेंटी रुपये का रजिस्टेंस इसने टेस्ट कर लिया है। अभी ट्वेंटी रुपये के ऊपर अगर क्लोज कर देता है तो आपको फिर आराम से इकतीस रुपये बत्तीस रुपये के टारगेट ये शेयर दिखा सकता है, ठीक है। ये जो स्टॉक है प्योरली टेक्निकल्स आधारित है, ना इस पर कोई फंडामेंटल एनालिसिस है ना कुछ है, प्योरली टेक्निकल्स है, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो एनएसई में कैसा कामकाज हो रहा है, आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो आठ लाख शेयर्स अभी भी इंटरडे में घर लेके गए, फिफ्टी नाइन परसेंट की डिलीवरी ट्वेंटी एट फैब को उठाई गई है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करना चाहूँगा। प्लीज़ एक बार खुद की रिसर्च ऐड करना, ये मेरा खुद का पर्सनल व्यू है। प्लीज़ एक बार स्टडी करना अपनी और अपनी एनालिसिस के आधारित पर आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो, सेल करके चल सकते हो। बाय सेल करने की वैसे सलाह नहीं है, जैसे एक जनरल व्यू के लिए ये वीडियो बनाया गया है, तो प्लीज़ इसको आप फॉलो कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास।